Hind friends, welcome back to Horizon channel. तो मैं आज बात करने वाला हूँ SCO 150 के डेट्स के रिगार्डिंग। यहाँ पे SCO 150 की जो डेट्स है वो आ चुकी हैं। जैसा कि हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में बताया था, डेट्स आपकी मई तक आने वाली हैं, तो वो मई के में ही आई हैं। 28 मई का हमारे पास ये जो जिस कॉलर लेटर के साथ हूँ मैं, ये 28 मई का इसमें डेट है। और जो सब्सिक्वेंटली डेट्स हैं, जो भी डिटेल्स हैं, वो जैसे ही आएंगे हम अपलोड कर देंगे उसको। आप इसके लिए telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं हमारे, जहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। आप WhatsApp GROUP को भी ज्वाइन, ज्वाइन कर सकते हैं। SCO की जो हमने WhatsApp GROUP बनाई है, वहाँ पे आके आपने कमेंट्स, अपनी शेयर, अपने जो भी आपने पढ़ना है या जिसके बारे में आप डिस्कस करना है अपने SCO कैंडिडेट्स के साथ आप डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ एक चीज़ और, यहाँ पे अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, जो इसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो अभी जो लिस्ट आई हमारे पास, ये पहला लिस्ट है। जैसे ही और दूसरी लिस्ट आएंगी हम आपको इंटीमेट कर देंगे अपने WhatsApp GROUP के थ्रू या फिर अपने telegram ग्रुप के थ्रू। यहाँ पे, अ, जो डेट्स आई हु-, आई हुई है वो 28 मई की डेट्स हैं, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे इलाहाबाद का है ये। इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट पे कि आप तैयारी कैसे कर सकते हैं और जो लास्ट टाइम आपने जो अपने आप को पुश करना है वो कैसे चीज़ों को आप कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल होंगी और मैं चीज़ें आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे। चलिए, तो जो गाइडलाइन है, जो भी चीज़ें बताई गई हैं कॉल लेटर के अंदर, मैं वो आपको थोड़ा बता देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे कोविड का काफ़ी खास ध्यान रखा गया है अभी भी। तो जिनकी दो डोज कंप्लीट हैं उनको R T P C R कराने की ज़रूरत नहीं है, बट जिनकी दो डोज कंप्लीट नहीं है उनको R T P C R test कराना पड़ेगा और ये R T P C R 72 घंटे के अंदर होना चाहिए। तो ये है बेसिक कोविड की जो डिटेल्स थी। साथ में जो दूसरी डिटेल है मैं उनके बारे में आपको बताना चाहूँगा, वो ये है कि आपको मास्क कैरी करना अपने साथ और अपना वाटर बॉटल और सैनिटाइज़र साथ में कैरी करना, साथ में फेस शील्ड भी लगाना है। तो अभी देखिए इससे तकलीफ़ें क्या बढ़ने वाली, मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। अगर आप जब मास्क लगा के या फिर फेस शील्ड लगा के जब आप अपने lecturate को डिलीवर करते हैं या फिर आप जब GD में डिस्कस करते हैं अपने P P N D T में, तो वो काफ़ी टफ हो जाता है। वो काफ़ी टफ हो जाता है आपके लिए अपने, क्योंकि वॉइस मॉड्यूलेशन में ब्रेक आएगा, यहाँ पे ऊपर नीचे वॉइस मॉड्यूलेशन होती है। तो इसके लिए आपने क्या करना है, आपने मास्क लगा के और फेस शील्ड लगा के प्रैक्टिस करनी है। अब जो दूसरा लोगों के मन में सवाल है कि सर ये 2 साल के लिए, 2 इयर्स के लिए, अ, जो बंद होने वाला था हमारा, अ, स्क्रीन टेस्ट, क्या वो अब की बार एप्लीकेबल होगा? तो देखिए लॉजिकली 150 में स्क्रीनिंग होनी चाहिए, लॉजिकली स्क्रीनिंग होनी चाहिए। यहाँ पे स्क्रीनिंग को अभी तक एबोलिश नहीं किया गया है, तो आप प्रिपेयर होके जाइए कि आपके वहाँ स्क्रीन आउट होंगे आप लोग। तो अपनी तैयारी उसी हिसाब से करिए कि भाई आपको स्क्रीन आउट ना होना पड़े, आप लास्ट तक अपने जो चीज़ें हैं उनको देख पाएँ, एटलीस्ट कॉन्फ्रेंस तक तो कम से कम पहुंच पाएँ जिनका चांसेस रिकमेंडेशन का नहीं है। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ऐसा कुछ भी नहीं कि आप रिकमेंड नहीं हो सकते, कोई भी रिकमेंड हो सकता है। बस आपको अपने उस दिन परफॉर्म करना है जो आपने अपनी लाइफ में जो एक संस्कार बोलते हैं, अगर आपने बेसिक घर से अपने संस्कारों को भी फॉलोअप किया है तो आप डेफिनेटली आप इन हो जाएंगे।
मैं ओ एल क्यूज़ के ऊपर ज़्यादा बात नहीं करता हूँ because O L Qs एक लिखी हुई कहानी है और कभी आप उनको परफेक्ट नहीं कर सकते। आप अपने संस्कारों के ऊपर जाइए, जो चीज़ आपके घर वालों ने, बुजुर्गों ने सिखाया है उनको फॉलोअप करिए। सबका हेल्प करना है, सबको साथ लेके चलना है और वहाँ पे किसी को डाउन नहीं करना है। डोमिनेट करने वाली चीज़ें छोड़ देना वहाँ पे, ऐसी गलती नहीं करना आप। अब प्रैक्टिस की बात करता हूँ मैं यहाँ पे, तो आपने अभी daily P P and D T लिखना है, P P and D T को लिख के डिलीवर करना है आपने अच्छे तरीके से, और उनको रिकॉर्ड करके आपने सुनना भी कि आप क्या डिलीवर कर रहे हो। जो आपकी कमियाँ हैं, खामियाँ हैं, डिलीवर करने का जो तरीका है वो काफ़ी सुधर जाएंगी वहाँ से। साथ ही साथ अगर आप चाहते हो क्लास अटेंड करना तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी SCO के क्लासेस स्टार्ट कर रखे हैं। आप यहाँ पे हमें व्हाट्सअप करके आप जो भी इसके रिगार्डिंग डिटेल्स है आप वो पूछ सकते हो, और क्लासेस अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो आप स्टार्ट कर सकते हो, because time आपके हाथ में बहुत ही कम है। सो, मैं ये आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि भाई लेट मत करो, स्टार्ट कर लो अभी से भी। साथ ही साथ आपने ओ I R practice करनी है, आप अरिहंत की बुक ऑर्डर कर सकते हो ओ I R के लिए, या फिर SSB क्रैक की बुक आप ऑर्डर कर लो ओ I R practice के लिए। वहाँ से आपने ओ I R daily practice करनी है, आपने काम करना है, P P N D T daily करना है, ओ I R daily करना है। साथ ही साथ जो आपको टाइम मिलता है उसमें टैट लिखिए, वैट लिखिए, एस आर टीज़ लिखिए एंड एस डीज़ लिखिए। तो इन सारी चीज़ों पे भी आपने काम करना है। और एस डी को क्या करना है, लिखना है और एनालाइज कराना है। और देखिए होती क्या चीज़ है, जब आप SSB की तैयारी कर रहे होते तो जो आप लिखते हो आपको सब लगता है भाई सही कर रहा हूँ मैं। मैं ये नहीं कहता कि आप क्लास लो, बगैर क्लास लिए आप रिकमेंड नहीं हो सकते, बट मैं ये कहूँगा एनालिसिस कराना बहुत ज़रूरी है। अगर आप एनालिसिस नहीं कराते हो तो आप एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाओगे, because आप जो लिखते हो आपको सब परफेक्ट नज़र आता है। तो इसके लिए एक गुरु का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी यूनिट में कोई ऑफिसर है जो आपकी हेल्प कर सकता है तो उनसे डेफिनेटली हेल्प लीजिए। और जैसे भी हो आपका सुप्रीम टारगेट है कि आपको रिकमेंड होना है और आपको अपने कंधे पे स्टार लगाने हैं, अपने कंधे पे आपको ये दो जोड़ी स्टार लगाने हैं। तो इसके लिए भाई मेहनत करनी पड़ेगी और बहुत कम टाइम रह गया आप लोगों के पास। साथ ही साथ दूसरी चीज़, न्यूज़ के ऊपर थोड़ा सा फोकस करना है, बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है। डेली की न्यूज़ देखने की मैं ये कहता हूँ बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट जो इंटरनेशनल मुद्दा चल रहा है कम से कम पाँच नेशनल इश्यूज़ और पाँच इंटरनेशनल इश्यूज़ आपको पता होनी चाहिए। ये आपको दो के दोनों पता होने चाहिए, तभी आप अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। साथ ही साथ जो हम क्लास रन कर रहे हैं उसके अंदर हम क्या करवाएंगे मैं वो भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पे डेली आपकी P P and D T की प्रैक्टिस होगी। यहाँ पे हम सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं साइकोलॉजी के ऊपर, तो हम डेली आपका टैट, वैट, एस आर टी और एस डी करवाएंगे। यहाँ पे एक बार आप एस डी खुद से लिखेंगे, बाद में हम एनालाइज करके आपको दे देंगे कि क्या एस डी आप लिखिए, आपकी पर्सनालिटी के हिसाब से क्या ठीक रहेगी। साथ में टैट आपको डेली कराया जाएगा, वैट डेली कराया जाएगा, एस आर टी डेली कराई जाएगी, P P and D T daily कराई जाएगी। इसके साथ में आपको lecturate कराया जाएगा डेली बेसिस पे। यहाँ पे जीडी के जो टॉपिक्स हैं उनके ऊपर हम डिस्कस भी करेंगे यहाँ पे। तो जो भी आपकी थॉट प्रोसेस होगी, थिंकिंग होगी, वो आप यहाँ पे हमें बता सकते हैं। उनमें जो चेंजेस हैं वो भी हम आपके सुधार सकते हैं। साथ में हम जीपी का भी प्रैक्टिस करेंगे और जीपी में कैसे प्लान करना होता है, कैसे प्लान को एग्जीक्यूट करना होता है, उन सब चीज़ों के ऊपर भी हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। और सबसे जो हमारी साइकोलॉजी के बाद जो सेकंड प्रायोरिटी होती है वो होता है हमारा इंटरव्यू। तो आपसे इंटरव्यू के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपको डिफरेंट टाइप के इंटरव्यूज़ के क्वेश्चन जो आपकी पर्सनैलिटी के हिसाब से, जो आपकी पीआईक्यू के हिसाब से होते हैं, उनके ऊपर हम डिस्कस करते हैं कि आप उनमें अच्छा परफॉर्म कर सकें, क्योंकि आपको पता है कि आपने अपनी पीआईक्यू लिख दी। और मैं बोलता हूँ इंटरव्यू में एक ब्रश जो क्वेश्चन होता है उसके अलावा जो भी क्वेश्चन होते हैं वो आपकी पीआईक्यू से होते हैं, आपकी पीआईक्यू फॉर्म से पूछा जाता है, जो आप लिखते हो उसी से क्वेश्चन क्रिएट किया जाता है। तो उनके ऊपर भी हमारा पूरा फोकस रहता है कि भाई बंदा जो लिख रहा है उसको किस डायरेक्शन में लिखना है और उसको क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे बतानी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं बतानी। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे क्वेश्चंस जनरेट करते हैं उस बंदे के पर्टिकुलर के हिसाब से, और फिर आपको वो क्वेश्चन, फिर आपको फिर वो जवाब आप हमें देते हैं। अगर वो जवाब परफेक्ट है तो हम उस पर बोलते हैं ठीक है ये जवाब परफेक्ट है, अगर नहीं परफेक्ट है तो अगेन आपको या तो सजेस्ट किया जाएगा या फिर आपसे दोबारा उसके ऊपर ध्यान लगा के जवाब मांगी जाएगी कि आप दोबारा फिर से उसको लिखें, उसको ऊपर फिर से मंथन करें, फिर से सोचें और फिर अपना एक फाइनल सा जवाब दें। अगर आप इस प्रोसेस में जाते हैं तो आप डेफिनेटली अपने इंटरव्यू को भी इजीली क्रैक कर लेंगे। और जो हमने प्रैक्टिस की बात करी, प्रैक्टिस करने से ही आपको पता चलेगा भाई मैं किस थीम पे क्या स्टोरी लिख सकता हूँ। और लोग कहते हैं रटी रटाई स्टोरी नहीं लिखना, तो भाई मैं भी वही कहता हूँ, रटी रटाई स्टोरी नहीं र-, नहीं लिखना, बट आप थीम देख के आप मैच कर सकते हो क्या ये जो मेरा आइडिया था क्या ये स्टोरी पे हिट होगा। क्योंकि वहाँ पे 12 स्लाइड में अगर आप पहले से प्रैक्टिस करके नहीं गए हो तो 12 के 12 स्लाइड में, मतलब मैं 11 की बात करता हूँ, एक ब्लैंक होता है, ब्लैंक ऑलरेडी आपको प्रिपेयर करना पड़ता है, वो आपकी पर्सनैलिटी के हिसाब से डिपेंड करता है कि आप क्या ब्लैंक प्रिपेयर करोगे। बट जो 11 स्लाइड्स हैं उनकी बात अगर मैं करूँ तो उन 11 स्लाइड में आपके जो आइडियाज़ हैं आप उनसे स्टोरी लिख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हम करवाने वाले हैं। तो अगर आप चाहते हो क्लास अटेंड करना तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे जो भी डिटेल्स हैं क्लास की वो बता दी जाएंगी, बट डिले नहीं करना, बिकॉज अगर आप डिले करते हो तो वो आपका नुकसान है, क्योंकि टाइम बहुत ही कम बचा है। So once again if you like this video please do like subscribe our channel. Thanks for watching my video. जय हिंद।